Hello friend, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे instruments and measurement. इस टॉपिक से रिलेटेड जितना भी objective बनता है सारे का आज हम लोग REVISION करेंगे, वो भी बहुत कम समय में। वीडियो बनाने का हमारा मकसद ही होता है कि कम समय में इस टॉपिक से रिलेटेड जितना भी objective है सारे का REVISION करा दें। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आपको अपडेट्स मिलता रहे। इस टाइप का वीडियो rk Rajput हो गया, jb gupta, vk mehta, सारे का टॉपिक वाइज आपको फास्ट मोड में REVISION के लिए वीडियो मिल जाएगा हमारे चैनल पे। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और अभी तक जो लोग हमारे Telegram channel से नहीं जुड़े हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the use of dash instruments is merely confined within laboratories as standardising instrument. तो लेबोरेटरी में स्टैंडर्डाइजिंग इंस्ट्रूमेंट के रूप में हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं? तो हमारा देखिए ऑप्शन में दिया है एब्सोल्यूट, इंडिकेटिंग, रिकॉर्डिंग और इंटीग्रेटिंग, और ई ऑप्शन में नन ऑफ एबव भी दिया है। तो हम लेबोरेटरी में यूज़ करते हैं एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट, इसका इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही है, एब्सोल्यूट। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, which of the following instrument indicate the instantaneous value of the electrical quantities being measured at the time at which being measured. तो इंडिकेट द इंस्टेंटेनियस वैल्यू कौन सा इंस्ट्रूमेंट हमारा देता है? इसमें देखिए चार ऑप्शन दिया हुआ है, absolute instrument, indicating instrument, recording instrument और इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट। तो दूसरा का हमारा जो ऑप्शन है वो बी ऑप्शन सही है, इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट का हम यूज़ करते हैं इसमें, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, dash instrument are those which measure the total quantity of electricity deliver in a particular time. तो एक पार्टिकुलर टाइम में हमारा कितना इलेक्ट्रिसिटी डिलीवर कर रहा है वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट मेजर करता है? तो देखिए हमारा थर्ड नंबर का जो ऑप्शन है वो इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट है, वो एक पार्टिकुलर टाइम में कितना इलेक्ट्रिसिटी, अ, डिलीवर कर रहा है वो नाप के हमको बताता है, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, इंडी इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट, इसलिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
और फोर्थ नंबर हमारा क्वेश्चन है which of the following are integrating instrument. तो इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? तो फोर्थ नंबर में हमारा ऑप्शन हो जाएगा ampere hour and watt hour meter. हमारा डी ऑप्शन जो है वो इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट है। हम थोड़ा फास्ट करते हैं क्योंकि इतना सारा क्वेश्चन है कि अगर हम स्लो मोशन में करने लगेंगे तो पता चलेगा कि 100 क्वेश्चन को करने में बहुत समय लग जाएगा, इसलिए हम थोड़ा फास्ट मोड में करते हैं, आपका REVISION करने में ये सुविधा होगा। और जो लोग भी नए हैं देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और एक लाइक ज़रूर करिएगा। और पांचवा नंबर हमारा क्वेश्चन है resistance can be measure with the help of. तो रेसिस्टेंस किससे ना मेजर करते हैं? तो रेसिस्टेंस को मेजर करने के लिए हम कौन सा डिवाइस का यूज़ करते हैं? तो ohm meter and resistance bridge, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है according to application instrument are classified as. तो इंस्ट्रूमेंट कितने टाइप से क्लासीफाइज होता है? तो देखिए इसका सिक्स नंबर का हमारा सी ऑप्शन सही है, ए और बी, स्विच बोर्ड और पोर्टेबल दो टाइप का होते हैं, इसलिए हमारा सी ऑप्शन सही है, स्विच बोर्ड और पोर्टेबल। और which of the following essential feature is possessed by the indicating instrument. तो इसेंशियल फीचर क्या होना चाहिए? इसका सेवन नंबर का हो जाएगा D option, all of the above. और डिफ्लेक्टिंग डिवाइस होना चाहिए, कंट्रोलिंग डिवाइस और डैम्पिंग डिवाइस। एट नंबर हमारा क्वेश्चन है a dash device prevent the oscillation of moving system and enable the, uh, latter to reach its final position quickly. तो एट नंबर का हमारा जो ऑप्शन है वो डैम्पिंग सिस्टम हो जाएगा, इसलिए इसका सी ऑप्शन सही है, डैम्पिंग। नाइन नंबर क्वेश्चन है the spring material use in spring control device should have the following property. जो स्प्रिंग Control system है, जो स्प्रिंग बना होता है वो कैसा मटेरियल का होना चाहिए, क्या क्या प्रॉपर्टी होना चाहिए, वही पूछ रहा है इसमें। तो नाइन नंबर का देखिए सारा ऑप्शन सही है। Should be non magnetic, non magnetic होना चाहिए। Must be low temperature coefficient होना चाहिए, लो टेम्परेचर कोएफिशिएंट भी होना चाहिए। Should have low specific resistance भी होना चाहिए। Should not be subjected to fatigue. इसका सारा ऑप्शन सही है, इसलिए ई ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। दस नंबर हमारा क्वेश्चन है which of the following property a damping coil must possess. तो डैम्पिंग कॉइल के लिए कौन-कौन सा प्रॉपर्टी होना चाहिए? तो दस नंबर हमारा क्वेश्चन का, इसलिए all of the above answer है। तो मस्ट बी गुड इंसुलेटर होना चाहिए डैम्पिंग प्रॉपर्टी के लिए। शुड बी नॉन इवोपरेटिंग होना चाहिए, तो और should not have corrosion action up to the metal of, of the vane. और the viscosity of oil should not change with the temperature. तो ई ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, a moving coil permanent magnet instrument can be use as dash by using low resistance shunt. तो ग्यारह नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा आमीटर हम बनाते हैं ऐसे करके, a moving coil permanent magnet instrument can be use as ammeter by using a low resistance shunt. Shunt में लो रेसिस्टेंस को लगा करके हम आमीटर बनाते हैं, इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा आमीटर। बारह नंबर है, moving coil permanent magnet instrument can be use as flux meter. तो बारह नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा by eliminating the control spring, इसका सी ऑप्शन सही है। तेरह number, which of the following device may be use to extending the range of instrument. Instrument का रेंज एक्सटेंड करने के लिए कौन सा डिवाइस का यूज़ करते हैं? तो इसमें देखिए शंट का भी यूज़ करते हैं, मल्टीप्लायर का भी यूज़ करते हैं, करंट ट्रांसफार्मर का यूज़ करते हैं और पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, सारे का यूज़ करते हैं, इसलिए हमारा all of the above option हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, an induction meter can handle current up to. तो इंडक्शन मीटर जो है वो कितना एम्पेयर तक करंट हैंडल कर सकता है? तो चौदह नंबर का हो जाएगा सौ एम्पेयर तक, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, for handling greater current induction watt meter are use in conjunction with. तो पंद्रह नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा करंट ट्रांसफार्मर, इसका बी ऑप्शन सही है, करंट ट्रांसफार्मर। और सोलह नंबर का देखिए क्वेश्चन है, induction type single phase energy meter measure electrical energy in. तो इंडक्शन टाइप जो एनर्जी मीटर है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मेजर करते हैं कौन से फॉर्मेट में? तो हमारा हो जाएगा सोलह नंबर का हमारा हो जाएगा किलो वाट आवर में हमारा ये इंडिकेट करके बताता है induction type single phase energy meter kilo watt hour, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सत्रह number, most common form of AC meter meet with in everyday domestic and industrial installation are. सत्रह नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा induction type single phase energy meter, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, single phase induction type energy meter. अठारह number, which of the following meter are not use in DC circuit. DC circuit में कौन सा मीटर यूज नहीं करते हैं? इंडक्शन टाइप सिर्फ एसी में यूज करते हैं, इसलिए इंडक्शन मीटर हो जाएगा। इंडक्शन मीटर को हम डीसी सर्किट में यूज नहीं करते हैं। उन्नीस number question, which of the following is a essential part of motor meter. Motor meter का सबसे इसेंशियल पार्ट कौन सा है? उन्नीस नंबर का देखिए, तो मोटर मोटर मीटर में सारा ऑप्शन जो दिया है वो इसेंशियल ही है। एन ऑपरेटिंग टॉर्क सिस्टम होना चाहिए, एक ब्रेकिंग डिवाइस भी होना चाहिए और रिवोल्यूशन, अ, रजिस्टरिंग डिवाइस भी होना चाहिए। इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, all of the above. A potentiometer may be use for, तो पोटेंशियोमीटर कहाँ यूज करते हैं? तो measurement of resistance, measurement of current, calibration of ammeter, calibration of volt meter, सब जगह यूज करते हैं पोटेंशियोमीटर का। इक्कीस नंबर का देखिए, Dash is an instrument which measure the insulation resistance of electrical circuit relative to earth and one another. Resistance को किससे मेजर करते हैं ये तो सबको पता है, मेगर से यूज करते हैं। इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, इंसुलेशन रेसिस्टेंस मेजर करते हैं मेगर से। 22 नंबर क्वेश्चन है, the household energy meter is, तो house hold, household energy meter कैसा होता है? 22 नंबर का देखिए, एंड इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट होता है, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। The pointer of indicating instrument should be, कैसा होना चाहिए? इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट का जो पॉइंटर है वो कैसा होना चाहिए? तो ये वेरी लाइट होना चाहिए, सब बहुत हल्का होना चाहिए कि बहुत सेंसिटिव होता है, हल्का नहीं होगा तो गलत मेजर करेगा। 24 नंबर देखिए, the chemical effect of current is use in, chemical effect of current is use in किसमें यूज करते हैं? तो 24 नंबर का हो जाएगा डीसी या मीटर आवर मीटर में, डीसी या मीटर आवर मीटर में, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 25 नंबर क्वेश्चन है, the majority of instrument damping is provided by, तो इंस्ट्रूमेंट डैम्पिंग का मेजोरिटी हम कैसे प्रोवाइड करते हैं सबसे ज़्यादा? तो 25 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन, ईडी करंट से सबसे ज़्यादा हम करते हैं, इसलिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और 26 नंबर एंड आमीटर इज, तो आमीटर क्या होता है? 26 नंबर का देखिए हमारा ऑप्शन हो जाएगा, आमीटर होता है सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट होता है आमीटर, इसलिए इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 27 number, in a portable instrument the controlling torque is provided by, portable instrument में कंट्रोलिंग टॉर्क कैसे प्रोवाइड करते हैं? 27 नंबर का देखिए हमारा स्प्रिंग से करते हैं। जो लोग नए हैं इस चैनल पे, नए देख रहे हैं, प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और एक लाइक ज़रूर करिएगा, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। 28 number question, a disc of instrument using eddy current damping should be off, तो 28 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन सही है, और non conducting and magnetic material का होना चाहिए। 29 number, the switch board instruments, switch board instrument कैसा होना चाहिए? इसका ए ऑप्शन हो जाएगा should be mounted in vertical position, जो स्विच बोर्ड होता है वो वर्टिकल पोजीशन में ही लगाना चाहिए। 30 नंबर का हमारा है और question, the function of shunt in ammeter, ammeter में शंट का क्या फंक्शन है? तो 30 नंबर का देखिए इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा बाईपास द करंट, अमीटर में शंट लगा करके हम करंट को बाईपास करते हैं। 31 number, the multimeter, sorry the multiplier and the meter coil in a volt meter are, तो मल्टीप्लायर और मीटर कॉइल वोल्ट मीटर में कैसे कनेक्टेड होता है? 31 का देखिए ये दोनों सीरीज में कनेक्टेड होता है, इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा। A moving iron instrument can be use for, तो मूविंग आयरन किसको मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं? 32 नंबर का हमारा हो जाएगा सी ऑप्शन। डीसी और एसी, मूविंग आयरन का हम यूज डीसी एसी दोनों मेजर करने के लिए करते हैं, लेकिन मूविंग कॉइल का यूज सिर्फ डीसी मेजर करने के लिए करते हैं। 33 नंबर क्वेश्चन हमारा, the scale of rectifier instrument is, तो 33 नंबर का हो जाएगा ए ऑप्शन, लीनियर होना चाहिए।
ए ऑप्शन सही है। For measuring current at high frequency we should use, high frequency current measure करने के लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? तो देखिए हमारा 34 नंबर का हमारा हो जाएगा, सॉरी 34 नंबर का थर्मोकपल इंस्ट्रूमेंट का हम यूज़ करते हैं। और 35 number the resistance in the circuit of the moving coil of a dynamometer watt meter should be, 35 का हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन, हाई होना चाहिए। A dynamometer watt meter can be use for, dynamometer watt meter कहाँ यूज़ करते हैं? 36 नंबर का हमारा हो जाएगा A option, both AC and DC को मेजर करने के लिए हम डायनामोमीटर का भी यूज़ करते हैं। And induction watt meter can be use for, induction watt meter कहाँ यूज़ करते हैं? 37 नंबर का हमारा हो जाएगा B option. Induction watt meter can be use for, induction सिर्फ एसी के लिए हम यूज़ करते हैं, सॉरी इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, इंडक्शन वाट मीटर एसी के लिए यूज़ करते हैं। The pressure coil of watt meter should be connected on the supply side of the current coil when. कभी प्रेशर कॉइल को हम यूज़ करते हैं, 38 का हमारा ये हो जाएगा, लोड इम्पीडेंस इज हाई रहेगा तब, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 39 का in a low power factor watt meter the pressure coil is connected, low power factor watt meter है, प्रेशर कॉइल कैसे कनेक्टेड होता है? 39 का देख लीजिए, इसका बी हो जाएगा to be load side of current coil, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, to be load side of current coil. अ, 40 नंबर का हमारा क्वेश्चन है, in a low power factor watt meter the compensating coil is connected, compensating coil कैसे कनेक्टेड होता है? 40 नंबर का हो जाएगा in series with pressure coil, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, सीरीज विथ प्रेशर कॉइल से हमारा कंपनसेटिंग कॉइल कनेक्टेड होता है। अ, 41 number, in a three phase power measurement by two watt meter method both watt meter measure, both watt meter had identical rating, the power factor of load is, जब दोनों वाट मीटर का रेटिंग आइडेंटिकल हो तो power factor of the load क्या होगा? तो 41 का ए हो जाएगा, यूनिटी हो जाएगा, इसका ए ऑप्शन सही है। 42 number, in a three phase power measurement by two watt meter method by reading of, by reading of one watt meter was zero, दो वाट मीटर का यूज करते हैं और एक का जो रीडिंग है वो जीरो है, then power factor of load must be, तो पावर फैक्टर क्या होगा? तो पावर फैक्टर हमारा हो जाएगा इसका 0.5 हो जाएगा पावर फैक्टर। जब दोनों आइडेंटिकल देगा तो यूनिटी हो जाएगा, अगर एक वाट मीटर हमारा जीरो दे रहा है तो 0.5 हो जाएगा।
43 नंबर देखते हैं, the adjustment of position of shading band in energy meter is done to provide. तो 43 का हमारा हो जाएगा फ्रिक्शन कंपनसेशन, इसका ए ऑप्शन सही है। एंड ओम मीटर इज, तो ओम मीटर क्या होता है, 44 नंबर का हमारा देखिए ओम मीटर क्या होता है, मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट होता है ओम मीटर, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। 45 number, when a capacitor was connected to the terminal of ohm meter the pointer indicates a low resistance initially and then slowly come to infinite position, this show what capacitor is. तो कैपेसिटर कैसा है, 45 नंबर का हमारा पूछ रहा है, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑल राइट सही है हमारा capacitor. 46 number, for measuring a very high resistance we should use. High resistance measure करने के लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, तो इसमें हम मेगर का यूज करते हैं हाई रेसिस्टेंस मेजर करने के लिए। 47 नंबर हमारा क्वेश्चन है, the electrical power to measure is driven by provided by. Megger में हम इलेक्ट्रिकल पावर कैसे देते हैं, तो 47 नंबर का हमारा हो जाएगा परमानेंट मैग्नेट डीसी जनरेटर से हम देते हैं। हैंड ड्राइवन जनरेटर होता है, हाथ से घुमा करके हम इसमें पावर देते हैं। परमानेंट मैग्नेट डीसी जनरेटर से हम मेगर में पावर देते हैं। 48 number, in a megger controlling torque is provided by. Megger में कंट्रोलिंग टॉर्क कैसे हम प्रोवाइड करते हैं, तो कॉइल से हम इसका कंट्रोलिंग करते हैं, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। The operating voltage of megger is about, तो मेगर का ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना होता है, 49 का 100 वोल्ट होता है, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। Murray loop test can be use for location of, तो मर्रे लूप टेस्ट को हम क्यों करते हैं, किसका लोकेशन फाइंड करने के लिए, तो 50 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा। इसका हम both ground fault and short circuit fault दोनों नापते हैं मर्रे लूप टेस्ट से, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्यावन number, which of the following device should be use for the accurate measurement of DC voltage. DC voltage का एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं, तो हम उसमें यूज़ करते हैं डीसी पोटेंशियोमीटर का, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बावन नंबर का, it is required to measure the true open circuit EMF of battery, the best device is, तो सबसे बेस्ट डिवाइस हो जाएगा, इसका सी ऑप्शन सही है, डीसी पोटेंशियोमीटर। 53 नंबर का, a voltage of about 200 volt can be measured. 200 volt तक मेजर करने के लिए हम कौन सा डिवाइस का यूज़ करते हैं, तो 53 नंबर का हमारा हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन सही है, DC potentiometer in conjunction with volt ratio box, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
44 नंबर का है the direct current can be measure by, direct current means DC current कैसे मेजर करते हैं, तो 54 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा a DC potentiometer in connection with standard resistance, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। 55 नंबर का है to measure a resistance with the help of potentiometer, potentiometer से रेसिस्टेंस को मेजर करना है तो क्या करना होगा, तो 55 नंबर का हमारा देखिए इसका बी ऑप्शन सही है, not necessary to standardise the potentiometer, कोई ज़रूरी नहीं है कि हम पोटेंशियोमीटर का स्टैंडर्डाइज करें तभी हम रेसिस्टेंस को मेजर कर पाएंगे, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही है। A phase shifting transformer is use in conjunction with, तो 56 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन सही है इसका, ड्रेसडेल पोटेंशियोमीटर, इसका बी ऑप्शन सही है। जो लोग नए इस चैनल पे हैं प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलता रहे। 57 नंबर क्वेश्चन है हमारा, basically potentiometer is a device for, तो potentiometer, potentiometer is a device for, तो 57 नंबर का हमारा ऑप्शन के अनुसार देखिए ये कंपेयरिंग टू वोल्टेज को कंपेयर करता है पोटेंशियोमीटर, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, comparing two voltage. 58 number, in order to achieve high accuracy the slide wire of potentiometer should be, तो कैसा होना चाहिए 58 नंबर का एज लॉन्ग एज पॉसिबल होना चाहिए, इसका एज लॉन्ग एज पॉसिबल, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 59 नंबर का देखिए, to measure AC voltage by using an AC potentiometer it is desirable that the supply for the potentiometer is taken. 59 number का हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा from the same source as the unknown voltage, इसका सी ऑप्शन सही है। 60 number, the starter of phase shifting transformer for use in conjunction with an AC potentiometer usually has, तो 60 नंबर का हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, two phase winding. 61 number question है, in AC coordinate potentiometer the current in phase and quadrature potentiometer are adjusted to. 61 number का हमारा देखिए ऑप्शन हो जाएगा, 61 नंबर का हमारा ए ऑप्शन सही है, out of phase by 90 degree. और 62 number, a universal RLC bridge, universal RLC bridge क्या होता है, तो Maxwell Wien bridge for measurement of inductance and modify de Sauty bridge for measurement of capacitance, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
63 नंबर है, for measurement of high voltage capacitance the suitable bridge is. High voltage capacitance को मेजर करने के लिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, शेयरिंग ब्रिज। इसका सी ऑप्शन सही है, Schering bridge. In Anderson bridge the unknown inductance is measure in term of, तो 64 का हो जाएगा B option, unknown capacitance and resistance. Warner earthing device is use to eliminate error due to, तो 65 नंबर का ए ऑप्शन हो जाएगा electrostatic coupling. 66 number, for measurement of mutual inductance we can use. Mutual inductance नापने के लिए क्या यूज करते हैं, इसमें हो जाएगा हैवी साइड ब्रिज। इसका सी ऑप्शन सही है। 67 number, for measurement of inductance having high value, high value inductance नापने के लिए हम हे ब्रिज का यूज करते हैं, इसलिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। 68 number, the current in a capacitor leads to voltage by 80 degree, the loss angle of the capacitor. तो लॉस एंगल निकालने के लिए हम 90 में से 80 घटाएंगे तो इसका 10 डिग्री होगा। इसका 68 नंबर का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, 10 degree. The Schering bridge the potential of the detector above earth potential is, 69 का ए ऑप्शन हो जाएगा, a few volt only. To avoid the effect of stray magnetic field in AC bridge we can use, कौन सा यूज करते हैं, 70 का, इसमें हो जाएगा मैग्नेटिक स्क्रीनिंग ब्रिज यूज करते हैं, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 71 नंबर का देखते हैं, an inductance is connected in one arm of bridge and resistance in the remaining 3 arm. एक आर्म में हम इंडक्टेंस लगाएं और बाकी में रेसिस्टेंस लगाएं तो क्या होगा, 71 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन सही है, the bridge can not be balance, balance नहीं रह पाएगा, इसलिए बी ऑप्शन सही है। पावर फैक्टर मीटर है, पावर फैक्टर मीटर क्या होता है, 72 नंबर का देखिए, 1 current circuit and 2 pressure circuit होता है पावर फैक्टर मीटर में, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 73 number, 2 pressure coil of a single phase power factor meter है, तो 73 नंबर का हो जाएगा A option, the same dimension and the same number of turn, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 74 number, the single phase power factor meter phase difference between current in the 2 pressure coil is, 74 number का हो जाएगा C option, exactly 90 degree. A dynamometer 3 phase power factor meter the planes of 2 moving coil are at, कितना डिग्री होना चाहिए, 75 का डी ऑप्शन है, 120 डिग्री होना चाहिए, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 76 का, in a vibrating reed frequency meter the natural frequency of 2 adjacent reeds have the difference of, तो दो रीड्स जो होता है उसको बीच में कितना डिफरेंस होता है, कितने हर्ट्ज का, तो 76 नंबर का देखिए 0.5 हर्ट्ज का डिफरेंस होता है, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। In a Weston frequency meter the magnetic axis of 2 fixed coil are, 70 सेवेंटी सेवन नंबर का हमारा हो जाएगा बी ऑप्शन, परपेंडिकुलर होता है, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। A western frequency meter is, तो वेस्टर्न फ्रीक्वेंसी मीटर क्या होता है? सेवेंटी एट नंबर का हमारा हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन सही है, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट होता है वेस्टर्न फ्रीक्वेंसी मीटर। सेवेंटी नाइन का a western synchro synchronoscope is, a western synchronoscope is, seventy nine का हो जाएगा सी ऑप्शन सही है इसका, डायनमोमीटर इंस्ट्रूमेंट। इसमें बताने का कुछ बात ही नहीं है, सारा है वो याद करने वाला चीज़ है, इसलिए हम थोड़ा और फास्ट मोड में कर रहे हैं ताकि आपको REVISION कम से कम हो जाए। In a western synchronoscope the fixed coil are connected across, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, incoming alternator. In a western synchronoscope the moving coil is connected, moving coil कैसे कनेक्टेड होता है, तो इसका ए ऑप्शन हो जाएगा, बस बार से कनेक्टेड होता है। Power factor of single phase load can be calculated if the instrument available are, तो 82 का बी ऑप्शन हो जाएगा, 1 volt meter, 1 ammeter and 1 watt meter, तीनों चीज़ रहेगा तभी हम पावर फैक्टर निकाल सकते हैं। 83 नंबर का the desirable static characteristic of measurement measuring system are, measuring system का डिजायरेबल करेक्टरिस्टिक क्या क्या होना चाहिए। 83 नंबर का हमारा हो जाएगा इसका बी ऑप्शन, एक्यूरेसी होना चाहिए, सेंसिटिविटी होना चाहिए और रिप्रोडक्टिबिलिटी होना चाहिए। The ratio of maximum displacement device to full scale deviation of the instrument is called, 84 number का इसको सी बोलते हैं, लीनियरिटी बोलते हैं इसे। 85 नंबर का, अ, systematic error are, systematic error कौन सा होता है, 85 का डी ऑप्शन सही है। सिस्टमेटिक एरर में सारा आता है, इंस्ट्रूमेंट एरर, इन्वायरमेंटल एरर और ऑब्जर्वेशनल एरर, चारों एरर सिस्टमेटिक एरर के अंडर आता है। और standard resistance is made of, तो स्टैंडर्ड रेसिस्टेंस किससे बना होता है, 86 का हमारा हो जाएगा मैग्नीन से बना होता है। ये जीरो टेम्परेचर कोएफिशिएंट होता है, वेरिएशन कम होता है इसमें, टेम्परेचर का इफेक्ट थोड़ा कम होता है, इसलिए हम इसको बनाते हैं मैग्नीन का। Commonly use standard capacitor is, commonly use standard capacitor कैसा होता है, 87 का देख लीजिए, 87 का हमारा बी ऑप्शन सही है, कंसेंट्रिक सिलेंड्रिकल टाइप का होना चाहिए, इसका बी ऑप्शन सही है। Operating torque in analogue instrument, analogue instrument में ऑपरेटिंग टॉर्क 88 का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, डिफ्लेक्टिंग, कंट्रोलिंग एंड डैम्पिंग हो जाएगा। Commonly use instrument in power system measurement, power system measurement में कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, इसका ए ऑप्शन हो जाएगा, इंडक्शन टाइप का यूज करते हैं। Damping of ballistic galvanometer is made small, ballistic galvanometer का <clears throat> डैम्पिंग को हम कम, कम डैम्पिंग कैसे कर सकते हैं, तो 90 नंबर का हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा गेट फर्स्ट डिफ्लेक्शन लार्ज, इसका ए ऑप्शन सही है, फर्स्ट डिफ्लेक्शन को लार्ज करके। 91 if the instrument has cramped scale for large value then it's follow, तो 91 नंबर का हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, लॉगरिथमिक लॉ, इसका बी ऑप्शन सही है। Volt box in conjunction with, 92 number का हमारा ऑप्शन हो जाएगा A option, extend voltage range, volt box का यूज करते हैं वोल्टेज रेंज को बढ़ाने के लिए। EMF of Weston cell is accurately measured by, Weston cell का ईएमएफ कैसे हम मेजर करेंगे, 93 का ए ऑप्शन हो जाएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्ट मीटर से, इसका ए ऑप्शन सही है। 94 नंबर का the gravity control instrument has crawl scale, scale because current is proportional to, तो 94 नंबर का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, sine of deflection angle. A sensitive galvanometer produce large deflection for, 95 number का हो जाएगा हमारा A option, small value of current. और 96 नंबर का हमारा ऑप्शन हो जाएगा ए मल्टीमीटर इंस्ट्रूमेंट है, तो 96 का हो जाएगा मल्टीमीटर इंस्ट्रूमेंट कैसा होता है, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, मल्टीमीटर शंट और रेसिस्टे-, series resistant inside the meter. 97 का the rectifier instrument is not free from, rectifier instrument किससे फ्री नहीं होता है, 97 नंबर का सी हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी एरर से फ्री नहीं होता है। 98 नंबर का the alternating current is measure by, alternating current को हम कैसे मेजर करते हैं, अ, 98 नंबर का देख लिए, इंडक्शन टाइप से हम अल्टरनेटिंग करंट का मेजर करते हैं, इंडक्शन टाइप मीटर से हम डीसी करंट को नहीं मेजर कर सकते हैं। 99 नंबर का मोस्ट सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर इज, तो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर होता है वो स्पॉट ब्लास्टिंग गैल्वेनोमीटर होता है, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। Instrument transformer are, instrument transformer कैसा होता है, इसका सी ऑप्शन हो जाएगा, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर और करंट ट्रांसफार्मर दोनों टाइप का होता है। तो दोस्तों ये हमारा फर्स्ट पार्ट है, क्योंकि समय ब-, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, समय ज़्यादा लग जाएगा, तो हम नेक्स्ट जो क्वेश्चन बच गया उसको मैं सेकंड पार्ट में कर दूंगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक ज़रूर करिएगा और दोस्तों भी को भी शेयर करें ताकि आप के साथ साथ दोस्त लोग को भी फ़ायदा हो। Thank you.